आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पोहे से बने एकदम नए नाश्ते की recipe. इस नाश्ते को बनाने में टाइम बहुत कम लगता है और खाने में ये इतना टेस्टी लगता है कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। इस नाश्ते में हम बहुत सी सब्जियों का इस्तेमाल करने वाले हैं तो ये नाश्ता टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। इस नाश्ते को बनाकर आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं, ये उनको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए जल्दी से आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में।
इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सी का एक जार लेंगे और उसमें हम डालेंगे आधा कप पोहा। पोहा आप पतला या मोटा कैसा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कप पोहा लिया है। इसी के साथ हम लेंगे आधा कप सूजी। तो आप यहाँ पर सूजी भी मोटी या बारीक कोई सी भी ले सकते हैं क्योंकि हमें इसे पीसना ही है। अब इन दोनों को हम मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे जिससे कि इनका एक पाउडर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने पोहा और सूजी को अच्छे से पीस लिया है। अब उसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप दही। अब पहले एक बार हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। हमने इस नाश्ते में दही डाला है। दही डालने से इस नाश्ते का टेस्ट अच्छा आएगा, तो आप दही ज़रूर डालें। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी। तो हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाना है और इसका एक बैटर तैयार करना है। तो पहले मैंने यहाँ पर आधा कप पानी डाला है और इसे अच्छे से मिलाया है, लेकिन ये पेस्ट अभी थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसमें हम आधा कप पानी और डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालते जाएंगे और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया था और अभी एक कप पानी डाल दिया है और इसका एक बैटर तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर बैटर तो तैयार है। अब इसे हम ढककर रख देते हैं दस मिनट के लिए ताकि पोहा और सूजी अच्छे से फूल जाए। दस मिनट बाद आप देखेंगे कि पोहा और सूजी ने सारा पानी सोख कर लिया है। तो ये मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। आप इसमें पानी डालकर इसे एक सा कर लें। जैसे हम सूजी का uttapam या फिर chilla बनाते हैं उसके लिए जो बैटर होता है बिल्कुल उसी तरीके का बैटर इसका तैयार करना है। तो जितने पानी की आवश्यकता हो आप इसमें डालकर इसे अच्छे से मिला लें। तो यहाँ पर बैटर एकदम तैयार है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। अब इन मसालों को हम इस मिश्रण में अच्छे से मिला लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए ज़्यादा मसालों की आवश्यकता नहीं है, तो मसालों को हमने अच्छे से मिला लिया है। बैटर हमारा तैयार है। अब हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा शिमला मिर्च ली है जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। तीन से चार हरी मिर्च ली है जिसे मैंने बारीक बारीक कट करके डाला है। एक मीडियम साइज का टमाटर लिया है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज ली है। तो इसके अलावा आपको और भी सब्जियां डालनी हो तो आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर इसमें से जो सब्जी आपको पसंद ना हो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब सब्जियों को बैटर में अच्छे से मिला लेंगे। तो नाश्ते के लिए हमारा बैटर एकदम तैयार है। आज के इस नाश्ते को बनाने के लिए ना तो हम इसमें सोडा का इस्तेमाल करेंगे और ना ही इनो का। तो यहाँ पर बैटर एकदम तैयार है। तो अब हम चलते हैं इस नाश्ते को बनाने के लिए।
तो उसके लिए मैंने गैस पर एक पैन रखा है, उसे अच्छे से गर्म कर लिया है। जैसे ही पैन अच्छे से गर्म हो जाएगा, हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। आपको यहाँ पर ज़्यादा ऑयल डालने की आवश्यकता नहीं है, बस एक दो चम्मच ऑयल डालना है। इसके बाद हम एक से डेढ़ चमचा बैटर डालेंगे और इसे हल्का सा फैलाएँगे। अब गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे तब तक सेकेंगे जब तक ये नीचे से अच्छे से सिक ना जाए। इसके किनारों को एक सा करने के लिए आप पलटे से इस तरीके से कर दें तो ये एकदम गोल शेप ले लेगा। जैसे ही ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा, हम इसे धीरे से उठाकर इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इसे सेक लेंगे। इसको पलटते समय आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये बहुत सॉफ्ट बनता है तो टूट ना जाए, इसलिए धीरे से उठाकर इसे पलटना है और दूसरी साइड से इसे अच्छे से सेक लेना है। और जैसे ही ये दूसरी साइड से अच्छे से सिक जाए, आप इसे फिर से पलट कर इसे बाहर निकाल लेंगे। अब हम फिर से थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसमें एक से डेढ़ चमचा बैटर डालेंगे। इसे हल्का सा फैला लेंगे। आपको इस बैटर को ज़्यादा बड़े साइज़ में नहीं फैलाना है, नहीं तो इसे आपको पलटते समय दिक्कत होगी। अब इसके जो किनारे हैं इसे हम एक सा कर लेंगे। जब ये बहुत हल्का सा सिक जाए तो आप इस तरीके से पलटे से एक सा कर लें, जिससे कि ये गोल शेप ले लेगा, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है, इसलिए आप इसे एक सा कर लें, नहीं तो आप ऐसे ही रहने दें। अब इसे भी हम नीचे की साइड से अच्छे से सिकने तक वेट करेंगे और जैसे ही ये नीचे से अच्छे से सिक जाए, आप इसे फिर से पलट दें और दूसरी साइड से इसे सेक लें। ये नाश्ता खाने में बहुत सॉफ्ट होता है और टेस्टी भी होता है, तो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। आप बच्चों के टिफ़िन में इसे रख सकते हैं। अब जैसे ही ये दूसरी साइड से अच्छे से सिक जाए, आप इसे बाहर निकाल लें। बाकी के बचे हुए बैटर से नाश्ता बनाकर तैयार कर लें। तो ये लीजिए गर्मा गर्म पोहा और सूजी का बना नाश्ता एकदम तैयार है। आप इसे केचप के साथ या तीखी हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में ये सभी को बहुत पसंद आएगी। आप रोज़ रोज़ इसी नाश्ते को बनाना पसंद करेंगे। आज की recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसी के साथ अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.